बिहार में जंगल राज इस कदर आ गया है कि अब बेखौफ होकर सरकार के रिश्तेदार ही रंगदारी मांगने लगे हैं। बिहार में दबंगई के लिए मशहूर लालू यादव के साले और पूर्व सांसद Sadhu Yadav एक बार फिर चर्चाओं में हैं। इस बार चर्चा रंगदारी मांगने की है। एक जाने माने builder ने उन पर रंगदारी मांगने का आरोप लगाया है। police मामले की जांच कर रही है। patna के अनिल सिंह बिहार के जाने माने builder हैं। पाटलिपुत्र builder के नाम से उनकी कंपनी है जो कई प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। अनिल ने राजधानी के कोतवाली थाने में एक लिखित शिकायत देकर पूर्व सांसद Sadhu Yadav पर रंगदारी मांगने का इल्जाम लगाया। अनिल सिंह ने police को बताया कि बुधवार की शाम उनके मोबाइल पर एक फोन आया। फोन करने वाले ने अपना नाम Sadhu Yadav बताते हुए उनके साथ गाली गलौज की और लाखों रुपए की रंगदारी मांगी। साथ ही ऐसा ना करने पर जान से मारने की धमकी भी दी। police ने मामले को गंभीरता से लेते हुए इस संबंध में मामला दर्ज कर लिया है। अब police मामले की जांच कर रही है। जिस नंबर से कॉल आई थी उसकी डिटेल भी मोबाइल सर्विस कंपनी से मांगी गई है। उधर पूर्व सांसद Sadhu Yadav ने इस बारे में सफाई देते हुए मीडिया को बताया कि वो पहले से अनिल सिंह को जानते हैं और उन्होंने किसी से रंगदारी नहीं मांगी है। उनका कहना था कि ये उनके खिलाफ बेबुनियाद आरोप हैं। खैर, आरोप सच है या झूठ ये तो फिलहाल जांच का विषय है, लेकिन बिहार में नीतीश सरकार के साथ जब से आर जे डी की सरकार बनी है तब से जंगल राज की वापसी हो गई है। अपहरण, मर्डर, फिरौती के मामले आए दिन बिहार में आते हैं। ऐसा लगता है मानो नीतीश सरकार ने अपराधियों को खुली छूट दे रखी हो, तभी तो ऐसी घटनाएं आम हो गई हैं। अब पचास लाख की फिरौती और जान से मारने की धमकी देने के मामले में Sadhu Yadav की मुश्किलें जरूर बढ़ने वाली हैं। Sadhu Yadav आर जे डी सुप्रीमो लालू यादव के साले हैं।